गाईज मान लीजिए कि जिस देश में आप रहते हैं उस देश पर कोई दूसरा देश आकर या उसकी सेना आकर कबजा कर ले तो क्या होगा ये मनजर कितना खोफनाक होगा ये तो आप समझी पा रहे होंगे और आज कुछ ऐसा ही हो रहा है अफगानिस्तान के लोगों के साथ जहां पर तालिबान ने अपना कबजा कर लिया है पर सवाल ये उठता है कि अफगानिस्तान की सेना आखिर कर क्या रही थी उन्होंने तालिबानियों को अंदर आने कैसे दिया इस पूरे घटना करम से मुझे एक बात तो समझ में आती है कि कि किसी देश की आंतरिक सुरक् कर खड़ा हुआ है जैहिंद जैहिंद की सेना पाकिस्तान में एक जगह है जिसका नाम है लांदी कोतल और वहां की खास बात यह है कि वहां पर एक बहुत पुराना बरगत का पेड़ है जिसे पिछले 122 सालों से जंजीरों में बांद कर रखा गया है और उसे अभी तक खो घूम रहा था तो उसे लगा कि वो पेड़ उसकी तरफ बढ़ रहा है इसे खत्रा महसूस हुआ तो उसने अपने हवलदारों को उसे गिरफतार करने को कह दिया और तब से वो गिरफतार है मजे की बात यह है कि उस रात को वो अंग्रेज अफसर पिया हुआ था खैर तब अब हमें उसकी गिरफतारी आज तक चल रही है मैंगाई पर चर्चा हम लोग बार बार करते हैं और हर बार हमें सुनने को मिलता है कि समय के साथ साथ हर चीज महंगी हो रही है नहीं कूछ चीज़osis ऐसी है जिन पर समय का उल्टाई असर पढ़ रहा है यानि कि वो महंगे ह होने की बजाए सस्ती हो रही है, उनमें से एक है cold rate, यानि की phone पर बात करने के पैसे, मैं आपके जानकारी के लिए आपको बता दूँ कि जहां 1996 में एक मिनट phone पर बात करने के लिए उन्हें average 16 रुपे तक देने पड़ते थे, वहीं ये cold rate घटकर सन 2004 में 3 रुपे पर मिनट हो गई थी, और यही cold rate सन 2016 में 50 पैसे पर मिनट ही रह गई थी, और आज सन 2020 में ये cold rate मात्र 0.06 पैसा पर मिनट ही है, यानि की cold rate समय के साथ साथ सस्ते होते जा रही है guys cold rate के अलावा और कौन सी एसी चीज़ है जिसके prices समय के साथ घट रहे हैं, comment section में जरूर लिखेगा और ऐसे amazing videos के लिए share, subscribe and like मिलते अगली वीडियो में